22 जनपत के बबेरु कजबे की घटना है और बबेरु कमा सिन्मार्ग पर बबेरु के परयादाई के पास शुक्रवार की देर शाम सड़क किनारे खड़े ट्रेक्टर से चार पई अवाहन टक्रा गया बेशन सड़क हासे में रितेश कुमार 30 वर्ष ये निवासी छपरा बिहार की मौके पर ही मौत हो गई संतोश कुमार उर्फ बववा सभिता 30 वर्ष ये निवासी बबेरु और चालक सुरेश कुमार पुतर राम चंदर निवासी भिंड देवरिया घायल हो गई सुचनबाकर मौके पर पुलिस पहुची और इलाज के लिए सी एसी बवेरु लाकर भरती कराया डॉक्टरों ने उपचार किया है और हालत गंबीर होने पर संतोश कुमार को जिलस पतल राफर कर दिया है इलाज के दरान संतोश कुमार उर्फ मौवा की भी मौत हो गई है मौत की खबर से घर परिवार में कोहराम मच गया पुलिस ने दोनों मृत्कों के शवों को पंचनामा भर कर पोस्माचम के लिए भीज दिया है बांदा से शिव विलाश शर्मा की रिपोर्ट पुलिस ने सव का पंचनामा करके पोस्माडम के लिए बेच दोनों मृत्कों के परिवार में मौत की खबर के कोहराम मत गया इसी तेश कुमार शप्रा बिहार के बताया जा रहा है और संतोश उसको पववा मवेदू निवा की बताया जा रहा है दोनों धरों पन्वार में मातम शाया हुआ है जीवला सर्मान नाइं बारत जिला सम्माद अता बाना जिनका मामला है लेकि आयती पुलिस क्या है मामला आज करीब साथ बस कर चालिस मिनट पर तीन लोगों को सम्दैक सुस्केन गवेरू काहल उस्ता में लाए थे जिनका मेरे दोरे परिश्ण किया गया परिश्ण के दोरान संदोज शनाफ अरुन कुमार करीब 26 शाल बवेरू अतर्रागु को प्रात्रों को पुप्चार करने के बाद जिला स्ताल बांजर रिफर कर दिया गया है और रिटेश सिंग शनाफ अग्यात निमासी अग्यात उम्र करीब 40 साल जो कि ये परिच्छड के दोरां म्रत था और तीसरे जो गायल थे सुरेज चानाफु रामचंड उनका प्रात्य में पुप्चार कर दिया गया है